नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Maha IndraJal में। दोस्तों, आज की वीडियो का विषय है नवजात शिशु को होने वाले पेट दर्द से कैसे निपटे हैं। देखिए दोस्तों, जो छोटे बच्चे होते हैं, जन्म से 6 माह तक के जो बच्चे होते हैं, उनको अक्सर ये समस्या आती है कि बच्चे जब माँ का दूध पीते हैं, क्योंकि बच्चे जो होते हैं वो अपनी माँ का दूध पीते हैं या गाय का दूध पीते हैं, तो बच्चे सिर्फ माँ का दूध या गाय का दूध ही पीते हैं, उसके अलावा बच्चे और कुछ नहीं खाते हैं। तो होता क्या है कि गाय का दूध पीने के कारण या माता का दूध पीने के कारण बच्चों के पेट में गैस बनने लगती है, जो कि स्वाभाविक है। और ऐसी स्थिति में जब बच्चों के पेट में गैस बनती है तो बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। बच्चों का जो पेट होता है वो बिल्कुल टाइट हो जाता है, जैसे अफारा होता है, पेट बिल्कुल सख्त हो जाता है। और जो माता पिता हैं जिनको अनुभव नहीं है वो बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं, क्योंकि जो छोटा बच्चा होता है, नवजात शिशु होता है, जब उसके पेट में बहुत ज़्यादा गैस बनेगी तो उसे बहुत ज़्यादा परेशानी होगी। और जो बच्चा होता है वो बहुत ज़्यादा परेशान करता है, बहुत ज़्यादा रोता है, वो सोता नहीं है और 2-2 मिनट के बाद बच्चा रोता है। ऐसी स्थिति में जो माता पिता हैं जिनको जानकारी नहीं होती वो बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं और बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं और वो सोचते हैं कि बच्चे को डॉक्टर के पास ले जाया जाए। मान लीजिए रात के 12 बजे, 1 बजे, 2 बजे इस तरह की समस्या हो जाती है कि बच्चा रो रहा है लगातार, चुप नहीं हो रहा है और आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं। तो ऐसी स्थिति में आप डॉक्टर के पास भी जाने में समर्थ नहीं है क्योंकि रात का समय है या डॉक्टर बहुत दूर है या इमरजेंसी में आपको डॉक्टर के पास आप नहीं जा सकते, तो आप क्या करें? तो दोस्तों, मैं आपको कुछ ऐसे सरल घरेलू उपाय बता रहा हूं जो कि बिल्कुल सेफ हैं और घरेलू उपाय हैं। घर की जो अनुभवी माताएं बहनें हैं वो इन उपायों को जानती हैं। तो यदि आपको नहीं मालूम है तो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं, आप इन उपायों को जरूर जान लें। देखिए दोस्तों, सबसे पहली बात आप ये ध्यान रखें कि बच्चे को दूध पिलाने के बाद बच्चे को डकार जरूर दिलवाएं। छोटे बच्चे को अपने कंधे से लगाएं और कम से कम 5 से 7 मिनट तक बच्चे को कंधे से लगा के रखें ताकि बच्चे को डकार आ जाए। ये बहुत जरूरी होता है। इसके बाद छोटे छोटे 2-3 उपाय हैं जो मैं आपको बता रहा हूं, ये आपको करने चाहिए। जैसे पहला उपाय है, जो हींग होती है, हींग को आप थोड़ा सा हींग ले लें, तकरीबन 2 ग्राम हींग ले लें, 1 चम्मच में थोड़ा पानी ले लें, 1 से 2 चम्मच पानी ले लें और 1 से 2 चम्मच पानी लेकर आप उस पानी में हींग को आप अच्छी तरीके से गाढ़ा गाढ़ा घोल लें। ज़्यादा पतला नहीं घोलना है, गाढ़ा गाढ़ा घोलना है। और बच्चे की जो नाभि है, नाभि के पास आपको हींग का गाढ़ा गाढ़ा घोल कर देना, लेप कर देना है। हींग लगाने के 5 से 7 मिनट में ही बच्चे के पेट में जो गैस बन रही थी वो निकल जाएगी, पास हो जाएगी और बच्चे को काफ़ी राहत महसूस होगी और बच्चा रोना बंद कर देगा। इसके अलावा एक प्रयोग हम आपको और बता रहे हैं, ये भी बिल्कुल घरेलू उपाय है।
आपने सुहागे का नाम तो जरूर सुना होगा। सुहागा जो परचून की दुकान होती है वहां से आपको मिल जाएगा, आप वहां से ले आइए। आपको थोड़ा लेकर आना है, ज़्यादा नहीं लाना है। आप मात्र 10 रुपये का ले आए। और जो सुहागा आप लेकर आएंगे इसको आपको तवे के ऊपर खील करना है। इसके लिए आप पहले गैस पर तवे को रख लें। जब तवा बिल्कुल गर्म हो जाए तो उसके ऊपर जो सुहागा होता है, सुहागे की डलियाँ होती हैं, जैसे छोटे छोटे पत्थर होते हैं, ऐसा होता है सुहागा। आप उसको जब तवे के ऊपर गिरेंगे तो वो धीरे धीरे करके फूलना शुरू हो जाएगा। बिल्कुल वाइट कलर, जैसे दूध का कलर होता है बिल्कुल वाइट, वो धीरे धीरे करके जो सुहागा होता है वो फूल जाएगा और बिल्कुल वाइट हो जाएगा। और वाइट होने के बाद वो बिल्कुल भुरभुरा हो जाएगा। आप उसको अपने हाथ से भी पीस सकते हैं, इतना सॉफ्ट हो जाएगा। उसके बाद आप उसे अच्छे तरीके से पीस लीजिए और पीसने के बाद आप छान कर किसी जो छोटा सा बॉक्स होता है प्लास्टिक का या कांच का, आप उसमें भरकर आप उसे रख लीजिए। इसके बाद जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है कि आपको सुहागे की कितनी मात्रा बच्चे को देनी है और कितनी अवधि में देनी है। तो आपको बिल्कुल एक रत्ती, जैसे एक चुटकी होती है, एक चुटकी से भी आधी चुटकी आपको लेना है, मात्र आधी चुटकी आपको सुहागे की लेना है। और बच्चे के या तो आप होठ पे लगा सकते हैं या फिर माँ का जो दूध होता है उसको आप एक चम्मच में ले लीजिए, माता अपने दूध को चम्मच में निकाल लेगी और आधी चुटकी जो सुहागा होता है उसको उस दूध में मिलाकर बच्चे को धीरे धीरे पिला दें। या जो बिल्कुल आसान तरीका है वो यही होता है कि बिल्कुल आधा चुटकी जो सुहागा होता है वो बच्चे के होठ पे लगा दें। उसके बाद जब बच्चा दूध पिएगा तो वो जो सुहागा था वो धीरे धीरे बच्चे के पेट में चला जाएगा। सुहागे की बहुत थोड़ी मात्रा देनी है, मात्र आधी चुटकी देनी है। और ये जो मात्रा है ये भी आपको 2 दिन में केवल एक बार देनी है। जो 2 महीने तक का बच्चा होता है, 2 महीने तक के बच्चे को आधी चुटकी सुहागे की 2 दिन में एक बार दी जाती है। या जब आवश्यकता पड़े, बच्चे के पेट में बहुत ज़्यादा गैस बन रही हो, अफारा हो रहा है, तब आपको ये देनी है। इससे बच्चे के पेट की जो गैस होती है वो बिल्कुल धीरे धीरे करके निकल जाएगी और बच्चे को बहुत ही राहत महसूस होगी। इसके अलावा एक प्रयोग हम आपको बता रहे हैं, जब बच्चा कम से कम 1.5 महीने का हो जाए तो 1.5 महीने के बाद मुगली गुट्टी 555, इसका नाम आपने सुना ही होगा, बाजार में अवेलेबल है, आप ये ले आइए और जो भी इसके ऊपर निर्देश लिखे हुए हैं निर्देश के अनुसार आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। या फिर मार्केट में आपको डाबर का ग्राइप वाटर मिल जाएगा, आप ग्राइप वाटर भी ला सकते हैं। तो ग्राइप वाटर या मुगली गुट्टी 555, मुगली गुट्टी 555 ज़्यादा बेटर रहेगी, ये बहुत पुरानी है और इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। गुड़ और सौंफ को मिलाकर ये बनाई जाती है। गुड़ को पहले पानी में पकाया जाता है और उसमें सौंफ जो होती है, सौंफ डालकर उसको पकाया जाता है तो ये तैयार होती है। बहुत ही सिंपल और देसी फार्मूला होता है, ये आप घर पे ही बना सकते हैं वैसे तो, लेकिन आप बाजार से बनी बनाई ले आइए, उसको आप प्रयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ हमने आपको देसी जो फार्मूले थे वो हमने आपको बताए हैं। यदि आप इनका प्रयोग करेंगे तो निश्चित रूप से जो बच्चे को जो होने वाली समस्या है, पेट दर्द जो है, अफारा है, उससे निश्चित रूप से बच्चे को राहत महसूस होगी और आपका बच्चा जो रोना है वो बंद कर देगा। इसके अलावा यदि आपको लगता है कि ये प्रयोग करने के बाद भी आपके बच्चा रोना बंद नहीं कर रहा है तो हो सकता है आपके बच्चे के पेट में दर्द हो। बच्चे के पेट में दर्द भी होता है, उस कंडीशन में आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से आप अपने बच्चों को जरूर दिखाएं। डॉक्टर के संपर्क में भी आपको जरूर आना चाहिए, लेकिन ये प्रयोग करके देखिए, क्योंकि ये प्रयोग यदि आप करते हैं तो बच्चा 10 से 15 मिनट में ही चुप हो जाएगा यदि गैस की समस्या है। लेकिन पेट में दर्द है और ये प्रयोग करने के बाद भी बच्चा चुप नहीं हो रहा है तो आप डॉक्टर से मिल सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं जो जानकारी हमने आपको दी है आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।